Welcome है आप सभी का आज की इस वीडियो के अंदर। और आज बात करेंगे क्या हाल चल रहे हैं, आ, मार्केट की सिचुएशन क्या चल रही है, मार्केट के क्या हाल चल रहे हैं और क्या इंपॉर्टेंट अपडेट आ रही है वो भी कवर करेंगे। ठीक है, तो अगर आप इस टाइम पे थोड़ा मार्केट को देखेंगे तो थोड़ा सा प्रेशर में, ज़्यादा नहीं बोलूँगा क्योंकि बिटकॉइन अभी भी सत्रह हज़ार दो सौ तीन सौ के लेवल पे चल रहा है, सत्रह हज़ार पे टिका हुआ बिटकॉइन। और मार्केट में आपको पता है, अ, हमने आपके आपके साथ डिस्कस किया था जेरोम पॉवेल जो है उनकी एक स्पीच यहाँ पे, और उस स्पीच को लेके जो है मार्केट में ज़्यादा कुछ उथल पुथल हमको देखने को अभी फ़िलहाल नहीं मिला है, है ना। अभी बिटकॉइन टिका हुआ है सत्रह हज़ार तीन सौ के लेवल पे। अगर हम बी एन बी की बात करते हैं टू सेवेंटी फोर डॉलर पे बी एन बी का प्राइस चल रहा है। इथीरियम भी, अ, तेरह सौ तीस डॉलर पे बना हुआ है। Gala बारह परसेंट Gala के प्राइस डाउन जाते हुए, क्योंकि हो सकता है थोड़ा और करेक्शन Gala में देखने को मिल जाए। अभी भी zero point zero four one पे चल रहा है, मतलब थ्री रुपीज़ फोर्टी वन पैसे पे Gala का प्राइस अभी भी चल रहा है। इसके अलावा सोलाना में भी थोड़ा सा करेक्शन सोलह डॉलर पे भी बनी हुई है, पाँच परसेंट। और shiba inu टू परसेंट अभी ग्रीन में चल रहा है। आज सेवन परसेंट shiba inu, अ, जो है ग्रीन में गया, लेकिन अभी जो है दो परसेंट चल रहा है। तो, अ, थोड़ा सा मार्केट में जो है, अ, इस टाइम पे प्रेशर दिख रहा है हल्का सा। और अगर आप देखो गेनर लिस्ट की बात कर लें तो एफ टी टी टोकन बना हुआ है टॉप पे, जो एफ टी एक्स एक्सचेंज का टोकन है अभी भी टॉप पे चल रहा है ये। उसके बाद सेकंड नंबर पे वू है, थर्ड पे सीरम, फोर्थ पे लूना और फाइव पे S L P smooth love potion भी आज इस लिस्ट में हमको देखने को मिल रहा है, और सिक्स पे एजिक्स, है ना। तो ये कुछ टॉप गेनर्स हैं अभी के फ़िलहाल। तो सबसे पहले हम बात करेंगे shiba inu के बारे में ही। और shiba inu को लेके कुछ Binance ने ना, आप देखो ट्रांजैक्शन किया है, कुछ क्या किया है shiba inu को लेके, वो यहाँ पे हम, अ, डिस्कस करेंगे। अभी हमें shiba inu के जो ऑफिशियल बर्न ट्रैकर, अ, जो Twitter पेज है जहाँ पे आपको बर्निंग की सभी अपडेट मिलती हैं कि कितने टोकन्स बर्न हो रहे हैं, यहीं पे एक अपडेट है अगर आप देखोगे। और इस अपडेट के अंदर अगर हम देखें यहाँ पे, तो अगर आप देखो sorry guys there something that I did not notice at first, yes there was four trillion staked out, staked, but there also this transaction twelve trillion Shiba Inu was previously was unstaked from Shiba Swap by Binance. अगर आप देखो यहाँ पे स्टेकिंग और अनस्टेकिंग की है, किसने की है? shiba inu की, Binance, Binance ने की है। अगर आप देखो सबसे पहले क्या होता है यहाँ पे, पहले Binance की तरफ से अनस्टेक किए जाते हैं shiba स्वैप के ऊपर कितने टोकन, बारह Trillion टोकन। Binance की तरफ से बारह Trillion Shiba Inu अनस्टेक किए जाते हैं। अगर Binance की तरफ से कुछ हो रहा है ना shiba inu को लेके, कुछ बड़े ट्रांजैक्शन हो रहे हैं, तो वो और भी बड़ा इशारा करते हैं, है ना। एक सौ सोलह मिलियन डॉलर मतलब करोड़ों के shiba inu यहाँ पे पहले Binance की तरफ से अनस्टेक किए गए। और उसके बाद क्या होता है कि चार ट्रिलियन, बारह में से चार Trillion Shiba Inu फिर से रीस्टेक कर दिए जाते हैं।
मतलब उनको फिर से लगा दिया जाता है स्टेकिंग के ऊपर, और आठ Trillion हो चुके हैं अनस्टेक, उनमें से टोटल किए थे बारह Trillion, जिसमें से चार दोबारा स्टेक कर दिए और रह गए आठ। तो ट्रिलियंस में खेल खेला जा रहा है Binance की तरफ से, चाहे वो स्टेकिंग अनस्टेकिंग का खेल हो, चाहे वो ट्रांजैक्शन का खेल हो, है ना। यही चीज़ें बताती हैं कि भैया shiba inu के साथ कुछ ना कुछ बड़ा आने वाले टाइम में देखने को मिल सकता है। तो Binance ने पूरा ट्रिलियंस वाला भारी भरकम जो गेम है वो shiba inu के साथ यहाँ पे किया है आज। नेक्स्ट अपडेट आ रही है यहाँ पे बिट थंब एक्सचेंज को लेके। जी हाँ, Bithumb exchange faces second investigation in a row. तो एक इन्वेस्टिगेशन जो है बिट थंब के ऊपर चल रहा है, सेकंड इन्वेस्टिगेशन, और according to report Bithumb is now subject of a special tax inquiry by South Korea National Tax Service, है ना। तो एक तरह से जो है साउथ कोरियन अथॉरिटी की तरफ से जो है इन्वेस्टिगेशन किया जा रहा है किसके ऊपर, बिट थंब एक्सचेंज के ऊपर, ठीक है। एक तरह से इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, और अगर यहाँ पे आपको पता है इन्वेस्टिगेशंस में अगर अगेंस्ट चीज़ें आती हैं बिट थंब के, तो बिट थंब को भी प्रॉब्लम हो सकती है, और किसी एक्सचेंज को अगर मार्केट में प्रॉब्लम होती है, ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा कि एक्सचेंज डूब जाएगी या ख़त्म हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन हाँ अगर प्रॉब्लम हो रही है तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ यहाँ पे बिट थंब के लिए और बिट थंब के जो यूज़र्स हैं उनके लिए प्रॉब्लम ज़रूर हो सकती है अगर इन्वेस्टिगेशंस में चीज़ें अगेंस्ट आती हैं तो। नेक्स्ट हम बात करेंगे ऐप कॉइन के बारे में। तो ऐप कॉइन की स्टेकिंग के मामले में ना अगर आप देखो दो महीने में रिकॉर्ड ब्रेक हो गए हैं। ऐप कॉइन को स्टेक करने का जो नंबर है ना, स्टेकिंग के जो टोकन्स हैं वो इतने ऊपर चले गए हैं अपने ऑल टाइम हाई के ऊपर। क्या चल रहा है अगर आप देखो, ऐप कॉइन का प्राइस सिक्स परसेंट गेन हुआ है, ज़्यादा कोई पंप नहीं है। App app coin gain six percent as stake volume exceed ninety million. जी हाँ, स्टेकिंग वॉल्यूम की मैं बात कर रहा हूँ। और अगर आप देखो स्टेकिंग वॉल्यूम और app coin has gained over six percent in the past twenty four hour, और volume of stake token surge about the ninety million mark less than two month after the launch of app coin staking. App coin staking उसके साथ चेन लिंक स्टेकिंग ये साथ साथ लॉन्च हुई थी, हमने आपके साथ डिस्कस किया था। और सिर्फ दो महीने के अंदर आप देखो ऐप कॉइन की स्टेकिंग इतना रिकॉर्ड ब्रेक कर दिया दो महीने में। App coin staking balance break above 90 million, ठीक है। तो 90 मिलियन को भी यहाँ पे जो है अभी जो आप देखो 92.1 मिलियन के लेवल पे आ चुका है जो स्टेकिंग वॉल्यूम है ऐप कॉइन का, जो कि एक बहुत बड़ा यहाँ पे जो है नंबर निकल के आ रहा है। और अगर आप देखोगे यहाँ पे जो टोकन स्टेक हुए हैं 92 मिलियन, है ना।
And now it is 92 million app worth about 446 million dollar. Next update आ रही है कॉइन बेस की तरफ से। Coinbase to cut 20% of its remaining workforce. और यहाँ पे एक फिर से जो है कॉइन बेस ने भी थोड़ी कटिंग की है अपनी वर्क फोर्स के अंदर, मतलब कमी की है। And the largest cryptocurrency exchange in in the US will be letting go of around 950 employees. 950 एम्प्लॉयज़ को बाय बाय कह दिया है कॉइन बेस ने, और एक तरह से और वर्क फोर्स को कम किया है, ठीक है। अभी रिसेंटली आपको पता है हुआबी ग्लोबल ने किया था, अब कॉइन बेस ने। नेक्स्ट हम बात करेंगे सेंटोस के बारे में। अभी अभी आप देखो यहाँ पे सेंटोस का एकदम से एक झटके के अंदर 23% पंप हमको देखने को मिल गया। मतलब कहाँ से उठा कॉइन, अगर आप देखो 4.6 डॉलर से प्राइस उठा है और 5.7 डॉलर पे इसका प्राइस अभी चल रहा है, 5.6 के अराउंड चल रहा है। मतलब 457 रुपीज़ पे जो है अभी सेंटोस आ चुका है और एकदम से जो है अच्छा खासा 22-23% का जंप हमको देखने को मिला है सेंटोस के अंदर। ये एक फ़ैन टोकन है, है ना। टूर्नामेंट शुरू हुआ जैसे ही फीफा वर्ल्ड कप, तो सभी फ़ैन टोकन्स काफ़ी अच्छा गिरे हैं जैसा एक्सपेक्टेड था। और अब जो है रिकवरी भी देखने को मिल सकती है इन फ़ैन टोकन्स की 2023 के अंदर, ठीक है। तो थोड़ा सा अब आप फ़ैन टोकन्स पे फोकस कर सकते हैं, ठीक है। लास्ट एंड फाइनल में हम बात करेंगे Gala की, जहां Gala एक तरफ थोड़ा सा करेक्शन ले रहा है लेकिन एक जंप अभी और दिख सकता है। वहीं दूसरी तरफ इथीरियम वेल सेबो ने क्या किया, अगर आप देखो जस्ट बॉट थ्री करोड़ थ्री करोड़ फिफ्टी लाख Gala games, जिनकी वैल्यू 1.4 मिलियन डॉलर की है। करोड़ों के Gala games खरीद लिए, कितने, 3 करोड़ 50 लाख। और इस वेल की रैंक आती है 3 पे, है ना। तो ये थी आज की कुछ अपडेट्स। आज की इस वीडियो करते हैं यहीं पे एंड। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।